क्रिकेट से जुड़ी हर अपडेट के लिए हमारे all in one YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए और बगल के नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं।
तो अगर आप भी ऋषभ पंत को एक तूफानी कप्तान मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक एक बार जरूर करते हुए जाएं। दोस्तों समाप्त हो चुका है Lukhnow Super Giants बनाम Delhi Capitals का तूफानी मुकाबला। दोस्तों आप सभी को बता दें Lukhnow Super Giants की टीम ने शानदार मुकाबला 6 विकेटों से जीत लिया है दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ। दोस्तों Lukhnow Super Giants की तरफ से क्विंटन डिकॉक ने इस मुकाबले में सबसे ज्यादा तूफानी और बेहतरीन पारी खेली थी और यही इस मुकाबले के हीरो थे। लेकिन दोस्तों क्या आपको पता है इस मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स के हार के विलन कौन बने? ऋषभ पंत और उनके साथ उनके सबसे प्रमुख गेंदबाज जो इस साल वापसी कर रहे थे दिल्ली कैपिटल्स में, एनरी नॉर्टिया। ऐसे में ये दोनों ही चीजें दोनों ही मिलकर काफी ज्यादा कारनामा कर बैठी। दोस्तों आप सभी को बता दें सबसे पहले 13वें ओवर में जैसे ही एनरी नॉर्टिया ने एक गेंद फेंकी क्विंटन डिकॉक को, तो क्विंटन डिकॉक के लगभग सर से थोड़ा पहले ये बाउंसर गिरी, जिसके चलते इसे नो बॉल दिया गया। दोस्तों ये तो छोड़ने वाली बात थी क्योंकि ये पहली गलती थी नॉर्टिया की। लेकिन 15वें ओवर की तीसरी गेंद जैसे ही इन्होंने दीपक हुडा को फेंकी तो यहीं पर पूरा बवाल मच गया। दोस्तों ये भी गेंद लगभग सर के थोड़ा सा नीचे आई, जिसे देख अंपायर गुस्सा हो गए और एनरी नॉर्टिया को बुलाया। दोस्तों एनरी नॉर्टिया को बुलाया, उनके साथ साथ ऋषभ पंत को भी बुलाया मैदान पर कि एनरी नॉर्टिया ये काफी ज्यादा खतरनाक गेंदबाजी कर रहे हैं, नो बॉल पे नो बॉल डालते जा रहे हैं हर ओवर में। नो बॉल के चलते काफी ज्यादा खतरा है बल्लेबाज को, जिसके चलते मैदान पर नो बॉल दिया अंपायर ने और एंड्रे नॉर्टिज को सस्पेंड कर दिया उनकी बॉलिंग से। जी हां दोस्तों, लगभग अभी 4 गेंदें बाकी थी इस ओवर की, सस्पेंड कर दिया एंड्रे नॉर्टिज को इस मुकाबले से, जिसे देख ऋषभ पंत का कुछ ऐसा रिएक्शन था। दोस्तों रिएक्शन काफी ज्यादा खतरनाक था, काफी ज्यादा दुखी हो गए ऋषभ पंत एंड्रे नॉर्टिज के बाहर होने की वजह से, जिसे देख रिकी पॉन्टिंग भी डगआउट में बैठकर काफी ज्यादा अफसोस कर रहे थे। दोस्तों एंड्रे नॉर्टिज एक काफी बेहतरीन गेंदबाज हैं दिल्ली कैपिटल्स के, उनके साथ ऐसा होना यह काफी ज्यादा बुरी बात थी। तो दोस्तों इस पूरे वाक्य पर आपको क्या कहना है कमेंट में एक बार जरूर बताते हुए जाएं। दोस्तों IPL 2022 का एक और तूफानी मुकाबला समाप्त हो चुका है, तो आइए आप सभी को बताते हैं इस तूफानी मुकाबले की भयंकर हाईलाइट। दोस्तों शुरू हो चुका है Lukhnow Super Giants बनाम दिल्ली कैपिटल्स का तूफानी मुकाबला। दोस्तों अगर हम टॉस की बात करें तो इस मुकाबले में केएल राहुल ने शानदार तरीके से टॉस जीता और गेंदबाजी का किया फैसला। ऐसे में पहले बल्लेबाजी करने उतरी दिल्ली कैपिटल्स की टीम। दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स की शुरुआत की बात करें तो शुरुआत काफी ज्यादा खतरनाक मिली दिल्ली कैपिटल्स को, जहां पृथ्वी शॉ ने पावर प्ले का भरपूर फायदा उठाया और लगभग 5 ओवर में ही 50 से ज्यादा रन लगा दिए स्कोर बोर्ड पर। दोस्तों इस मुकाबले में पृथ्वी शॉ ने धाकड़ बल्लेबाजी की और इस मुकाबले में अपना तूफानी अर्धशतक पूरा किया। जी हां दोस्तों, इस मुकाबले में अपना पहला अर्धशतक लगाया IPL 2022 का पृथ्वी शॉ ने। तभी कृष्णप्पा गौतम की इस गेंद पर क्विंटन डिकॉक को कैच दे बैठे विकेट कीपर के हाथों और 61 रन बनाकर मात्र 34 गेंदों में पृथ्वी शॉ ने धाकड़ बल्लेबाजी की और वो आउट हुए। उनके बाद रवि बिश्नोई के हाथों नए बल्लेबाज जो डेब्यूट कर रहे हैं दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से डेविड वार्नर, ये आउट हो गए। दोस्तों बिश्नोई की ये बाहर जाती गेंद को खेल तो बैठे डेविड वार्नर, लेकिन गेंद के नीचे इस तरह से फील्डर आ गए आयुष बदोनी, जिसके चलते इस मुकाबले में डेविड वार्नर 4 रन बनाकर 12 गेंदों का सामना करते हुए अपनी बड़ी विकेट गंवा बैठे। उनके बाद तीसरे नंबर पर आए थे रोमन पोवेल, लेकिन वो भी रवि बिश्नोई की इस खतरनाक गेंद पर फंस कर रह गए। चारों खाने चित्त हो गए बिश्नोई की घूमती हुई गेंद पर और इस तरह से बोल्ड होकर रह गए, जिसके चलते खतरनाक बल्लेबाज रोमन पोवेल मात्र 3 रन बनाकर 10 गेंदों का सामना करते हुए अपनी बड़ी विकेट गंवा बैठे। उनके बाद बल्लेबाजी करने आए कप्तान दिल्ली कैपिटल्स के विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत और इनका साथ देने आए नंबर 5 पर सरफराज खान।
दोस्तों ये भी नए बल्लेबाज हैं दिल्ली कैपिटल्स के। दोनों ने मिलकर मैच को अंत तक फिनिश किया, लेकिन एक खराब फिनिश मिली दिल्ली कैपिटल्स को। दोस्तों ऋषभ पंत ने इस मुकाबले में 29 रनों की पारी खेली 36 गेंदों में, तो सरफराज ने 36 रन लगाए 28 गेंदों में। दोनों ने भी आक्रामक पारी नहीं खेली, जिसके चलते मात्र 149 रन बना पाई दिल्ली कैपिटल्स की टीम। जी हां दोस्तों, 150 रन भी पूरे नहीं कर पाई दिल्ली कैपिटल्स की टीम, वो भी सिर्फ 3 विकेट के नुकसान पर।
टारगेट का पीछा करने उतरी Lukhnow Super Giants की टीम। दोस्तों शुरुआत के क्या कहने, Lukhnow Super Giants की तरफ से क्विंटन डिकॉक ने धागे खोलकर रख दिए पूरी दिल्ली कैपिटल्स के। एक लौते बल्लेबाज ने पूरी तरह से मैच को बदल कर रख दिया। केएल राहुल और क्विंटन डिकॉक के बीच में अच्छी साझेदारी भी हो चुकी थी, तभी केएल राहुल ने एक घूमती हुई गेंद पर कुलदीप यादव के शॉट खेला। दोस्तों गेंद गिरी सीधा पृथ्वी शॉ की गोदी में इस तरीके से, जिसके चलते 69 रन पर पहली विकेट गिरी Lukhnow Super Giants की। केएल राहुल 24 रन बनाकर 25 गेंदों का सामना करते हुए कुलदीप की गेंद पर 100 को कैच देकर आउट हुए। ऐसे में उनके बाद एवन लुइस आते ही वापस पवेलियन लौट गए बड़ा शॉट मारने की चाह में। दोस्तों ललित यादव की इस गेंद को हवा में खेल बैठे एवन लुइस और गेंद के नीचे कुलदीप यादव आ गए और 5 रन बनाकर 13 गेंदों का सामना करते हुए एवन लुइस अपनी बड़ी विकेट गंवा बैठे। तो देखते ही देखते दूसरे एंड से क्विंटन डिकॉक ने शैतानी बल्लेबाजी के चलते अपना अर्धशतक पूरा किया और इनकी नजरें जा रही थी शतक पे, क्योंकि 80 रन ये मुकाबले में लगा चुके थे। दोस्तों तभी मैच में रोमांच आया। दोस्तों आप सभी को बता दें, कुलदीप यादव की इस घूमती गेंद पर शॉट तो खेला क्विंटन डिकॉक ने, लेकिन गेंद के नीचे पीछे सरफराज खान ठहरे हुए थे और इन्होंने कैच लपक ली। क्विंटन डिकॉक 80 रन बनाकर 52 गेंदों का सामना करते हुए 9 चौके और 2 छक्के लगाकर आउट हुए। उनके बाद मैच को फिनिश करने का जिम्मा था हार्दिक पांड्या के भाई कृणाल पांड्या के ऊपर और उनके साथ बल्लेबाजी कर रहे थे दीपक हुडा। दोस्तों गेंद अंतिम ओवर में आ चुकी थी, जहां 6 गेंद और 5 रन चाहिए थे। पहली गेंद पर शार्दुल ठाकुर की काफी बड़ा शॉट खेला दीपक हुडा ने, लेकिन गेंद गिरी सीधा जाकर अक्षर पटेल की गोदी में, जिसके चलते पहली गेंद पर शानदार तरीके से विकेट मिली और साइड बल्लेबाज दीपक हुडा 13 गेंदों का सामना करते हुए 11 रन बनाकर शार्दुल ठाकुर की गेंद पर आउट हुए। लेकिन उसके बाद आए मैदान पर आयुष बदोनी और इन्होंने एक और बार अपनी क्लासिक बल्लेबाजी का जलवा दिखाया तूफानी मुकाबले में और शानदार तरीके से पहली गेंद पर चौका और उसकी अगली गेंद पर करारा छक्का लगाकर इस मुकाबले में Lukhnow Super Giants की टीम को 6 विकेटों से विजेता बनाया। जी हां दोस्तों, शानदार मुकाबला था और 6 विकेटों से शानदार तरीके से मुकाबला जीत लिया है Lukhnow Super Giants की टीम ने इस तूफानी मुकाबले में। तो दोस्तों आप लखनऊ की शानदार जीत को 10 में से कितने नंबर देना चाहेंगे, इसका जवाब हमें कमेंट में एक बार जरूर बताते हुए जाएं।